आज भी मैं देखता हूं कि दूसरा कोरोना का वेव आ गया, हमारे सारे नेता या तो क्वारंटाइन हो गए हैं, या तो आईसीयू में चले गए हैं, या आइसोलेशन में चले गए हैं। कोई विपक्षी नेता दिखता नहीं है समाज के लिए, और काम करते हुए दिखते हैं तो वो भारतीय जनता पार्टी के लाखों कार्यकर्ता धरती पर दिखते हैं। इस बात को हमको समझना चाहिए। इसलिए हमारी यादें जहां ताज़ा होती हैं, वहीं पिछली बार जो बिहार की जनता ने हमको चुनाव में नतीजों में जो हमारे को आशीर्वाद दिया, उसके लिए मैं धन्यवाद भी देता हूं। और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक अच्छा मैंडेट आपने दिया, उसके लिए मैं विशेष करके आपको धन्यवाद देता हूं। और मुझे यह भी कहना है कि आपने उस अपने जो आरजेडी के टाइम का गुंडा राज था, फिर चाहे वो राज जिसमें हम कहते हैं कि अ, अ, लोगों को एक्सटॉर्शन करना, लोगों के साथ ज़बरदस्ती करना, और उसी तरीके से एक तरीके की एक इंडस्ट्री चलाना जिसको हम आ, ये आ, अपना एक्सटॉर्शन करने के लिए जो इंडस्ट्री चलती है, उस तरीके की बात और वातावरण देखने को मिला था। इसलिए जो रोल ऑफ ऑपोजिशन था वो बहुत ही निरर्थक ऑपोजिशन रहा। जनता ने बिहार की हमको आशीर्वाद दिया, हमें सफलता दी, उसके लिए मैं पुनः धन्यवाद देता हूं। और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे nitish kumar जी के नेतृत्व में बिहार एक अग्रज राज्य के रूप में आगे बढ़ते हुए पूरी ताकत से लगेगा, ऐसा मैं विश्वास रखता हूं। मित्रों, हमारे डॉक्टर संजय जायसवाल जी ने कोविड के बारे में बहुत गहराई से आपके सामने रखा है, किस तरीके से बिहार कोविड के साथ लड़ा है। मैं यहाँ पर यह ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जहाँ तक भारत का सवाल है, प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में ये महामारी, जिस महामारी की कल्पना किसी को भी नहीं थी और इसमें कैसे लड़ा जाता है इसका भी ज्ञान नहीं था, ऐसे में हमारे प्रधानमंत्री जी ने 130 करोड़ देश का जो नेतृत्व किया और 130 करोड़ की देश को बचाया है, वह सच में सराहनीय है और वह अनुकरणीय है। और हमको जिस तरीके से उन्होंने फैसले लिए समय-समय पर, बोल्ड और टाइमली डिसीजन लिया, इसको भी हम सराहते हैं, इसको भी हम ज़रूर उनको धन्यवाद देना चाहते हैं। मित्रों, हमें मालूम है पाश्चात्य देश हमसे ज़्यादा स्वास्थ्य के दृष्टि से, स्ट्रक्चर के दृष्टि से, इंफ्रास्ट्रक्चर के दृष्टि से ज़्यादा मजबूत थे, लेकिन यह पाश्चात्य देश ने भी कोरोना में अपने आप को एक तरीके से असहाय माना। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने समय पर लॉकडाउन लगा करके देश को तैयार किया और देश को कोरोना से लड़ने के लिए तैयार किया। आप याद कीजिए, एक समय में हमारे पास कोरोना की टेस्टिंग की कैपेसिटी सिर्फ 1500 प्रतिदिन थी।
और हमारे पास लैब के नाम पर एक national institute of virology Pune हुआ करती थी। आज हमारे पास टेस्टिंग कैपेसिटी 25 लाख प्रतिदिन हो गई है। ये भारत को तैयार किया प्रधानमंत्री मोदी जी ने और आज हम कह सकते हैं कि इस टेस्टिंग कैपेसिटी के कारण जहां एक लैब होती थी, आज हमारे पास 2500 लैब टेस्टिंग कैपेसिटी, 2500 लैब्स हैं जो आरटीपीसीआर के टेस्ट करती हैं और 25 लाख टेस्ट प्रतिदिन हो रहे हैं। इस बात को हमको समझना चाहिए। उसी तरीके से आइसोलेशन बेड्स आज हमारे पास 14 लाख है। उसी तरीके से हमारे पास आईसीयू बेड्स जो 2000 थे वो आज बयासी हज़ार हैं। और इसी के साथ साथ चाहे वो वैक्सीन हो और चाहे वो एचसीयू की गोली हो, बहुत से देशों को भारत ने यह पहुंचाने का भी काम किया है। इसको हम ध्यान में हमें रखना चाहिए। और जैसा कि अभी संजय जी बता रहे थे कि आपके यहाँ भी कोविड मैनेजमेंट में लगभग अट्ठाईस हज़ार दो सौ साठ बेड्स हैं और उसी तरीके से ऑक्सीजन युक्त बेड्स लगभग सोलह हज़ार नौ सौ हैं, आठ सौ हैं। उसी तरीके से आईसीयू बेड्स पंद्रह सौ बयासी हैं। और जो आपके यहाँ ये आपदा संपूर्ति पोर्टल है उसमें भी आपने डीबीटी के माध्यम से लोगों को छः हज़ार रुपये की राहत पहुंचाने का काम किया है। तो इसलिए बिहार ने भी एक अच्छे तरीके से इस काम को आगे बढ़ाने का, इस इस लड़ाई को लड़ने में अपना योगदान किया है। मित्रों, अभी बहुत चर्चा ऑक्सीजन के बारे में हुई और ऑक्सीजन के बारे में आपने कल दिल्ली की रिपोर्ट भी देख ली, किस तरीके से लोगों ने ऑक्सीजन पर राजनीति की है वो भी हम सब ने देखा है। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने इस देश को एक सप्ताह के अंदर ऑक्सीजन की कमी से दूर किया, यह बात हमको समझनी चाहिए। हमारे पास पिछले साल 300 मैट्रिक टन की कैपेसिटी थी ऑक्सीजन की, जो इस वर्ष अप्रैल महीने में 900 मैट्रिक टन थी। और एक सप्ताह के अंदर प्रधानमंत्री जी ने 9,446 मैट्रिक टन प्रतिदिन के हिसाब से इसको करने का काम किया, ये कैपेसिटी डेवलप की गई। और इसके साथ साथ आपको जानकर के खुशी होगी कि हमारे ऑक्सीजन के टैंकर्स, इनकी संख्या 1681 हो गई। ऑक्सीजन सिलेंडर्स की संख्या जो 4 लाख यूनिट होती थी वह 11 लाख की गई। और इसी तरीके से क्रायोजेनिक टैंक्स जो थे वो 609 से बढ़कर 901 टैंक, नौ सौ नाइन हंड्रेड एंड वन टैंक्स हो गए। और इस तरीके से क्रायोजेनिक टैंक्स की भी स्टोर की कैपेसिटी को बढ़ाया गया। और इसके साथ साथ अब 1500 पीएसए प्लांट्स, यानी प्रत्येक ज़िले में एक एक पीएसए का प्लांट ऑक्सीजन का लगाया जा रहा है। मैं यहाँ निवेदन करूंगा भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से, नेताओं से, एमएलए से कि अपने अपने ज़िले में समय रहते जुलाई महीने में पीएसए का प्लांट लग जाए। प्रधानमंत्री जी ने पीएम केयर फंड के तहत इसके लिए आपको पैसे आवंटित किए हैं और 1500 पीएसए प्लांट्स लगने हैं, तो उसमें भी हम अपने आप को जोड़ने का प्रयास करेंगे। जहां तक बिहार के ऑक्सीजन का सवाल है, ग्यारह ऑक्सीजन रिफिलिंग प्लांट्स आपके पास थी, जो बढ़ करके अब एक सौ उन्नीस ऑक्सीजन प्लांट्स अभी हो गई हैं। आपके सेकंड फेज के कोटा में आपको पर, पर डे चार सौ मैट्रिक टन बिहार को दिया जा रहा है और उसी तरीके से एक सौ पाँच जो एक सौ पंद्रह मैट्रिक प्लांट्स लगने हैं बिहार में, उसमें अभी इकहत्तर प्लांट्स अभी सेटअप हो रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। मैं आपसे निवेदन करूंगा कि यह जो इकहत्तर प्लांट लग रहे हैं, इस प्लांट्स को हम निश्चित रूप से सुनिश्चित करें कि ये समय रहते अपने लग जाएं और ऑक्सीजन की आगे आने वाले समय में कोई कमी ना रहे, इसकी हमको चिंता करनी पड़े।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।